परव पे लोग डंडवत करते हुए छट घाट तक जाते हैं इसका ये महत्व है कि जो भी हमारी मनोकामनाएं हैं बो सुर्ज भगवान हमारी मनोकामनाएं को पुर्ण करते हैं तो हमने उनसे वादा करते हैं कि हे सुर्ज भगवान हमारे अगर इस कार्ज को आप पूरा कर द हाटों पर डंडबत करते हुए जाएंगे और उस तरह से अपने घर के दरवाजा से नाप कर एक हाथ में लकडी रखते हैं और सरीर को लिटाते हुए और उहां चिन्हा दे करके और उसके बाद आगे की बढ़ते हुए लोग जाते हैं और घार तक जाते हैं उसको कष्टी कह जाता है पुरानों से ऐसा स्वी पुरान में भी आया है कि जो लोग इस कार्ज को करते हैं उनका कार्ज बिल्कुल सिद्ध होता है मतलब पहले करते हैं या बाजम भी माले पहले उनकी कारज चिध यह तब करते हैं. कहा लोग करते हैं कि या पराज को हमको यह चीछ दे दे दिए तब हम आपका करें यहां तो स्वार्त हैं. तो बिना स्वार्थ का प्रीत कहाँ, जब तक भगवान देते हैं तो लोग करते हैं, आन्य तो आस्था एक ऐसी चीज है, उनके परती इतनी आस्था है, कि हमारी मनों कामनाएं को पुर्ण करते हैं, तो हमारे उनके उपर नोचावर हो जाते हैं, कि जो भी कि ये सुज कि जो भी अगर गलती हो गई तो इसको आप शमा कीजिए ऐसे लोग मानते हैं इसकी इतनी बड़ी महता है तो क्या ये जिसे दंदबद ये अकष्टी प्रथा के हिसाब से जाते हैं तो कोई मंत्र का भी जाप करते हुए जाते हैं हाँ चती महता है मांगने के लिए तो महता है है लेकिन सुर्ज भगवान तो उनके इस्ट देवता है ने इसलिए उनकी परमपराह से तो लोग चती महिया के ही नाम से जिनको जो सुविधा हुआ वो कहते हैं